हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सभी फुल एनर्जी के साथ अपने कामों को कर रहे होगे। तो आज हम सब मिलकर क्या करेंगे, आज हम करेंगे अनोखे संदेश lesson-14 के क्वेश्चन आंसर। लास्ट वीडियो में हमने लेसन एक्सप्लेन किया था, तो क्या आप सभी रेडी हो क्वेश्चन आंसर करने के लिए? तो जल्दी जल्दी से अपने बुक को ओपन कीजिए और आ जाइए मेरे साथ करने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, भरी बारिश में समीर क्या कर रहा था? तो आपने लेसन में क्या पढ़ा था, क्या कर रहा था समीर? आप उत्तर लिखोगे, भरी बारिश में, भरी बारिश मीन्स तेज बारिश में समीर कागज की नावें बनाकर पानी में छोड़ रहा था। और जब भी आंसर एंड होता है आपको क्या देना है, फुल स्टॉप मीन्स पूर्ण विराम, ये आपको हमेशा याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीर कागज की नावों पर संदेश क्यों लिख रहा था? वो संदेश मीन्स मैसेज क्यों लिख रहा था? देन आप उत्तर लिखोगे, समीर कागज की नावों पर संदेश लिख रहा था क्योंकि वह चाहता था कि लोग बारिश के पानी को इकट्ठा करें और जल की कीमत को समझें, उसे बर्बाद ना करें, उसे वेस्ट ना करें, है ना। तो आपके पास भी अगर कोई आइडिया है, आप कैसे और लोगों को बता सकते हो कि उन्हें पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए, तो आप वो आइडिया मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। नेक्स्ट है, दोनों बच्चे खुशी से क्यों उछल पड़े? तो आंसर आप लिखोगे, बाल पत्रिका से पत्र आया कि दोनों भाइयों के संदेश विदेश विदेशों में भी पहुंचाए जाएंगे और पत्रिका में उनके अनोखे संदेश छापे जाएंगे। इस कोशिश के लिए उन्हें पुरस्कार भी दिया जाएगा। यह सुनकर दोनों भाई खुशी से उछल पड़े। तो जब कुछ आप अच्छा काम करते हो और उसके लिए आपको गिफ्ट मिलता है, सब लोग उसकी प्रशंसा करते हैं, आपको अप्रिसिएट करते हैं, तो आप खुश होते हो ना। तो वैसे ही दोनों भाई भी अपने अपने काम के बारे में जब उनकी सारे लोग तारीफ कर रहे थे, उन्हें उसके लिए गिफ्ट दिया जा रहा था, तो ये सब देखकर सुनकर वो दोनों भाई भी खुशी से उछल पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हमें जल की बचत क्यों करनी चाहिए? आंसर आप क्या लिखोगे, हमें जल की बचत करनी चाहिए क्योंकि जल के बिना जीवन संभव नहीं है। जल ही जीवन है। तो आप सबको मालूम है ना, जल ही जीवन है। बहुत सारे ऐसे विलेज हैं जहाँ पानी के लिए लोगों को दूर दूर तक जाना पड़ता है, वो पानी भर कर लाते हैं, फिर वो अपना काम करते हैं। तो जिनके पास पानी है उन्हें वेस्ट नहीं करना चाहिए, है ना, उन्हें उन पानी को सेव करना चाहिए। तो यहाँ हमने सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट कर लिए हैं। आइए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। वाक्य पढ़कर टिक सही या गलत का निशान लगाओ। ओके, तो आपको सेंटेंस पढ़ना है और स्टोरी के अकॉर्डिंग वो सेंटेंस सही है, राइट है और रॉन्ग है वो आपको लिखना है। समीर बिना बताए घर से बाहर निकल गया था। यस, ये राइट है, तो यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है करेक्ट का साइन। नेक्स्ट है, वरुण समीर को ढूंढने निकल पड़ा।
यस राइट। समीर पानी में कागज की नावें बनाकर छोड़ रहा था। ये भी राइट है। बाल पत्रिका बाल पत्रिका की टीम ने दोनों भाइयों की शिकायत की। शिकायत की थी? नो, ये तो रॉन्ग है। उन्होंने उनके कामों को अप्रिसिएट किया था। कागज की नावों पर अनोखे संदेश लिखे थे। यस, ये तो राइट है। नेक्स्ट है, पढ़िए, समझिए और याद कीजिए। रीड, अंडरस्टैंड एंड लर्न। तो यहाँ पे कुछ वर्ड दिए हुए हैं, उसके मीनिंग दिए हुए हैं। जैसे बारिश मीन्स क्या होता है? वर्षा, बरसात। बच्चा को हम बालक भी बोल सकते हैं, शिशु भी बोल सकते हैं। जल मीन्स पानी और नीर। नाव को हम नया भी बोलते हैं और किश्ती भी बोलते हैं। तो इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है क्योंकि ये एग्जाम में भी आते हैं, है ना, और आपको मालूम भी होना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, उल्टे शब्दों को रेखा खींचकर मिलाइए, मैच द अपोजिट्स। तो आप पढ़ते हो ना इंग्लिश में अपोजिट वर्ड, वही सेम है यहाँ पे। तो कल का अपोजिट क्या होगा? आज। अच्छा का, अच्छा का क्या होगा बताइए मुझे? अच्छा का होगा बुरा। बहुत का कम। अच्छा मीन्स गुड, बुरा मीन्स बैड, बहुत means more and come means less. बच्चा का बूढ़ा, छोटी का बड़ी, छोटी मीन्स स्मॉल, बड़ी मीन्स बिग। शहर मीन्स टाउन एंड उसका अपोजिट होगा गांव, विलेज। तो ये भी आप याद करोगे। नेक्स्ट है श्रुत लेख लिखिए, लिसन एंड राइट। तो ये आपको डिक्टेशन के लिए याद करना है। संदेश, शहर, बारिश, कीमती, अनोखा, इकट्ठा, पुरस्कार। ये आप याद करके खुद से भी अपना डिक्टेशन ले सकते हो या अपने पेरेंट्स को बोल सकते हो। ओके, आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट पेज में क्या है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। पढ़िए और अंतर समझिए, read and understand the difference. ये क्या है, ये आप देखोगे व्यंजन में ये दोनों नहीं आते। ट वर्ग में जो आता है वो ड और ढ है, जिसमें बिलो, इसके बिलो में ये डॉट नहीं होता है, है ना, बट यहाँ तो डॉट है। तो ये दोनों वर्ण हिंदी के अपने वर्ण है। ओके, और आप ध्यान से देखोगे तो आप किसी भी वर्ड में देखोगे ये हमेशा लेटर बाद में आता है, लास्ट में या बीच में आएगा। कोई भी वर्ड इस लेटर से स्टार्ट नहीं होता है। ओके, तो अभी के लिए आपको इतना जानना जरूरी है, बहुत ज्यादा इसके बारे में जानने की जरूरत अभी नहीं है। तो इससे बनने वाले शब्द कौन से हैं? बड़ा, पड़ा, छोड़, घरा। कैसे पढ़ेंगे हम इसे? बड़ा, पड़ा, छोड़, घरा। ओके, आप डिटेल में जब आप हायर क्लास में जाओगे तो इसके बारे में पढ़ोगे। ओके, अभी आपको ये जानना है कि ये द्विगुण व्यंजन कहलाते हैं और ये हमेशा वर्ड के बीच या लास्ट में आते हैं, इससे कोई भी वर्ड स्टार्ट नहीं होता है। बढ़ा, कैसे पढ़ोगे आप इसे? बढ़ा, गर, पढ़ा, बूढ़ा। ओके, अब आइए हम, हम सेंटेंस में से यूज करके देखते हैं क्या डिफरेंस है।
समीर मेरा बड़ा भाई है, तो यहाँ बड़ा मीन्स क्या हो रहा है, बड़ा का मतलब है बिग, ओके, एल्डर ब्रदर है। मैं आगे बढ़ा, ओके, तो बढ़ा का मीन्स आपने, आप आगे फ्रंट में जाते हो, ओके, आप एक स्टेप आगे जाते हो। वह अचानक गिर पड़ा, पड़ा, ओके, मैंने उसका पत्र पढ़ा, पढ़ा का मतलब है रीड करना, ओके। नेक्स्ट है विशेषता बताने वाले शब्दों और नाम शब्दों के सही जोड़े बनाइए, मैच एडजेक्टिव्स विथ नाउन्स। तो ये नाउन्स और एडजेक्टिव को आपको मैच करना है। यहाँ पे लिखे हुए हैं विशेषता बताने वाले शब्द और यहाँ है नाम शब्द, नाउन, ओके। ठंडा, तो ठंडा क्या होता है, जल, जल मीन्स पानी। नेक्स्ट क्या है, बड़ा, तो बड़ा क्या है, आप कहाँ मैच करोगे बड़ा को, घर। काला जनरली छाता होता है, पहले के टाइम पे तो छाता हमेशा ब्लैक ही मिलते थे, अभी तो बहुत सारे कलर के मिलते हैं। नेक्स्ट है छोटी कहानी, स्टोरी, रंगीन कागज। तो ऐसे आप इसे मैच कर लोगे। आई होप आप सबने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। आइए अब हम देखते हैं नेक्स्ट में क्या है। नेक्स्ट है वाचन कौशल का विकास। तो इसे हम पढ़ेंगे। जैसा कि आपने कहानी में पढ़ा, पानी की एक एक बूंद बहुत उपयोगी है। कक्षा में कोई पांच नियम बताइए। कक्षा मीन्स क्या होता है, क्लास, जिनसे पानी की बचत की जा सकती है। Okay, tell five ways of conserving water to the class. तो आप क्या लिखोगे, आप अपने मन से भी लिख सकते हो। यहाँ मैंने सबसे पहले क्या लिखा है, बारिश के पानी को स्टोर करके। तो जब बारिश होती है तो आप उसे बकेट, बकेट में स्टोर कर सकते हो, या आपके पास कोई टंकी है, बड़ी और भी चीज है तो आप उसमें भी स्टोर कर सकते हो। मैंने इसे पिक्चर के थ्रू भी दिखाया है जिससे आपको इजीली समझ में आ सके। तो फर्स्ट है बारिश के पानी को स्टोर करके। नेक्स्ट है वाटर ओवरफ्लो अलार्म लगाकर। तो ये आपने बहुत बार देखा होगा, बहुत घरों में होता है। जब आप टंकी में पानी भरते हो ना तो वो पानी भर जाता है और हम इधर कुछ और काम में बिजी होते हैं तो हमारा ध्यान नहीं जाता और पानी ओवरफ्लो होकर गिरता रहता है और इससे बहुत पानी वेस्ट होता है। तो अगर आप वाटर अलार्म लगाओगे तो जैसे ही पानी ओवरफ्लो होगा वैसे आप उसे बंद कर दोगे, क्योंकि अलार्म सुनते ही आपका ध्यान उधर जाएगा। तो ये आप जरूर करना अपने घरों में और बताना किसके किसके घरों में ये पहले से ही लगा हुआ है। नेक्स्ट है एसी से निकलने वाले वेस्ट वाटर का उपयोग करके। तो आजकल मोस्टली घरों में एसी होते हैं और उनसे जो पानी निकलता है उसे आप बकेट में भर सकते हो और फिर उसे आप पेड़ पौधों में डाल सकते हो, प्लांट्स में डाल सकते हो, या फिर पोछे लगाते टाइम उसका यूज कर सकते हो, है ना। यहाँ देखिए पिक्चर में कैसे पाइप के थ्रू ये पानी कहाँ जा रहा है, पौधों में, प्लांट्स में जा रहा है। तो ऐसे आप यूज कर सकते हो ना।
नेक्स्ट है ब्रश करते समय नल को बंद रखकर, तो ये बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं। ये देखिए, जब आप ब्रश कर रहे होते हो तो आप टैप को ओपन छोड़ देते हो, जिससे बहुत सारा पानी वेस्ट होता है बच्चों। तो आप जब भी ब्रश करते हो तो आपको क्या करना है, टैप को बंद रखना है। जब आपको जरूरत हो तभी आप इसे ओपन करोगे। ओके, तो मैंने यहाँ पे चार वेज बताए हैं, एक वेज मैंने छोड़ दिया है, वो कौन बताएगा, वो आप मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन में। ओके, आई होप आपको सारे क्वेश्चन आंसर समझ में आए हैं। अगर कोई डाउट है तो मेरे से पूछिए कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe my channel. Bye bye, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ।